हम क्या निकालना सीख रहे हैं? हम सीख रहे हैं टोटल इनकम निकालना। सर हम टोटल इनकम निकालना सीख रहे हैं। अभी मैं किसी के कमेंट वगैरह को ध्यान नहीं दे रहा फिलहाल, चलो देख लेते हैं, जिसका भी कोई भी कमेंट होगा मैं डेफिनेटली देखूंगा। अभी पहले सीख लेते हैं सभी बच्चे जो हैं, और बच्चों से बोलूंगा जितने भी बच्चे अभी ज्वाइन हो रखे हैं, चाहे पचास बच्चे हो, साठ बच्चे हो, जो भी बच्चे लाइव क्लास में देख रहे हो, वो सभी बच्चों से मैं कहूँगा, कुछ बच्चे ऑफलाइन देखते हैं तो जो लाइव है ना तो पूरा सेशन खत्म करिए। जिस चीज को आप स्टार्ट करते हैं ना, आप उस चीज को पूरा खत्म करिए। बीच में देख के फिर चले जाएंगे तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, फिर बाद में भी आपको मजा नहीं आएगा देखने में, ठीक है ना। और मैंने कहा income tax ऐसा नहीं है कि आप पढ़ रहे हो, आप कुछ किसी भी फील्ड में हो, आप चाहे आगे ग्रेजुएशन से रिलेटेड काम कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो, काम आएगा ये सब्जेक्ट। तो सर ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके bcom से रिलेटेड पेपर की बात है। मैंने स्टार्ट क्या किया था, चलिए कम टू द पॉइंट आते हैं। हम टोटल इनकम निकालना सीख रहे हैं। सर टोटल इनकम निकालते समय पे टेंशन ये था कि हमें देखना पड़ता था कि आर ओ आर के लिए कौन सा होगा, एन ओ आर के लिए कौन सा होगा और एन आर के लिए कौन सा होगा। सर मैं सिंपली बात कहूं ना, इनकम को अगर मैं डिटरमाइन करूं तो इनकम जो है ना वो दो तरीके के इनकम हो सकते हैं। बस सिंपल सी बात करता हूं बहुत साधारण शब्दों में। सर दो इनकम हो सकते हैं, या तो इनकम इंडियन होगा या इन, इनकम फॉरेनर होगा, फॉरेन इनकम जिसे बोलते हैं। या तो इनकम इंडिया का होगा या इनकम फॉरेन का होगा। सर इंडिया का इनकम किसे बोल रहे हो, फॉरेन का इनकम किसे बोल रहे हो? अगर आप इंडिया में से पैसे कमाओगे इंडिया के जमीन पे से, तो वो इंडियन इनकम है भाई। आप कहां पे इसे कलेक्ट कर रहे हो डजेंट मैटर, कहां कलेक्ट कर रहे हो। आपने मान लेते हैं यहाँ पे एफडी करा रखा है, इंडियन गवर्नमेंट आपको सैलरी दे रहा है, अगर इंडिया से आपका रिसीव हो रहा है तो उसे हम इंडिया में ही बोलेंगे। फॉरेन का मतलब आपने अर्न कहां किया, आउटसाइड इंडिया। और सर रिसीव भी आपने किया आउटसाइड इंडिया, तो उसको बोलते हैं हम फॉरेन इनकम। यानी सब कुछ बाहर ही है, कमाया भी आपने बाहर और रिसीव भी कहां किया आपने, उसे फॉरेन इनकम बोलते हैं। अगर कमाया बाहर और अगर इंडिया में रिसीव कर लिया तो उसे इंडियन इनकम के तरीके से ही ट्रीट किया जाएगा। समझे बात आप? तो फॉरेन इनकम अगर आपको समझ गया, बाकी बचा हुआ सारा इंडियन इनकम है। सिंपल सी बात है भाई, दो ही तो इनकम है, या तो इंडिया के इनकम है या फॉरेन का। तो अगर आपने कमाया बाहर, रिसीव देयर, तो इसका मतलब सर ये फॉरेन इनकम है। कमाया बाहर, रिसीव इंडिया में, तो इसका मतलब वो कौन सा इनकम है? Indian income. इंडियन इनकम सबके लिए टैक्सेबल होता है, चाहे आपका स्टेटस कुछ भी हो, सबके लिए टैक्सेबल होता है। सिंपल सा याद रखने का तरीका है, एन ओ आर हो आपका स्टेटस या एन आर हो, अगर इंडियन इनकम है तो आपका स्टेटस व्हाटएवर हो आपके लिए टैक्सेबल होगा। लेकिन फॉरेन इनकम सिर्फ एक को ही टैक्सेबल करता है, आर ओ आर, और बाकी को टैक्सेबल नहीं करता। इतनी छोटी सी बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। इसके साथ साथ कुछ एक इनकम एग्जेम्प्टेड वाले हैं, वो ध्यान रखने हैं। इनकम एग्जेम्प्टेड कौन से हैं? एग्रीकल्चर इनकम, जो भारत की जमीन पे होगा उसे बोलेंगे, ठीक है। पास्ट अनटैक्स्ड इनकम, पास्ट जो पुराने हमारे इनकम जो अनटैक्स्ड है। इसके साथ साथ और कौन सा था सर? एग्रीकल्चर इनकम बोल दिया, पास्ट अनटैक्स, या फिर आपका गिफ्ट हो रिलेटिव से, गिफ्ट मैरिज ओकेशन पे हो, तो ये कुछ एक इनकम है जो कि हमारा एग्जेम्प्ट था एम्प्लॉय से, जो कि मैंने इस चार्ट में बताया। सर याद रखने का तरीका क्या है? या तो इनकम इंडियन होगा या तो फॉरेन होगा। इंडियन होगा टेंशन ही नहीं है, सबके लिए टैक्सेबल। फॉरेन हुआ तो सिर्फ आरओआर के लिए टैक्सेबल। अब सर क्वेश्चन घुमा घुमा के बोलेगा कि ये इंडियन इनकम है नहीं, बोलेगा कि एसबीआई के अंदर इंटरेस्ट पेरिस में रिसीव किया मिस्टर राम ने, तो भैया आप टेंशन नहीं लेना, अगर इंडिया के जमीन पे कमाया गया ना तो उसी तरीके से। ऐसे भी बोल सकता है कि इंडियन गवर्नमेंट ने बॉन्ड इशू किया और एक आउटसाइडर ने जो कभी इंडिया आया ही नहीं उसने उस बॉन्ड को खरीद लिया। बॉन्ड क्या होता है? नॉर्मली एक पैसे जमा वमा करते हैं, एफडी टाइप का मान चलो, तो उसको हर साल ब्याज दिया जा रहा है। तो सर इशू जो किया वो तो इंडियन गवर्नमेंट नहीं किया, तो इनकम तो अल्टीमेटली इंडियन ही हो गया। तो अब आपको क्वेश्चन मार्क है ही नहीं कि भाई कोई जॉन रिसीव कर रहा हो या फिर जॉनी रिसीव कर रहा हो या राम रिसीव कर रहा हो, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि वो हो गया इंडियन इनकम, ठीक है। इसी से रिलेटेड मैंने आपके लिए जो चार्ट था, ये चार्ट पूरा था और इस चार्ट को हमने समझ लिया था पूरा अच्छे से, ठीक है। आज का एजेंडा क्या है सर? सिर्फ और सिर्फ आपके साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं इससे रिलेटेड, क्योंकि हमने बेसिक कॉन्सेप्ट तो समझ ही लिया है। सिर्फ और सिर्फ क्या प्रैक्टिस करेंगे हम? क्वेश्चन। उस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने से पहले कुछ और मैं एक कॉन्सेप्ट बता देना चाहता हूं जो कि कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है। चलिए वो देख लेते हैं। अभी वैसे ये चैप्टर है पूरा, लेकिन अभी आपको सिखाया नहीं जाएगा, बाद में पूरा चैप्टर कराऊंगा तो इसके पूरे रूल एंड रेगुलेशन के साथ बात करूंगा। बस एक होता है सेट ऑफ।
चैप्टर वैसे है set off and carry forward, लेकिन एक कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा सर आपको कि सेट ऑफ का मतलब क्या होता है। जो हमारा गवर्नमेंट है ना, अगर मैं गवर्नमेंट की बात करूँ तो आप सिंपल सी बात समझ लेना, टैक्स डिपार्टमेंट, जिनका काम टैक्स डिपार्टमेंट का है, टैक्स डिपार्टमेंट। टैक्स डिपार्टमेंट पता है क्या कहता है किसी भी पर्सन से? कहता है भैया आपकी टोटल इनकम पे हम टैक्स लेंगे। ऐसा नहीं कि आप जॉब कर रहे हो तो सिर्फ जॉब वाले इनकम पे ही टैक्स लेंगे, हम आपकी सारी इनकम पे टैक्स लेंगे, सिर्फ सैलरी पे नहीं, किराए पे नहीं, कैपिटल गेन पे नहीं, पीजीबीपी पे नहीं, अदर सोर्स पे नहीं, सारी इनकम पे। तो भैया इसकी सारी इनकम की बात करें तो जैसे मैंने गिनवा दिया आपको, क्या बात कर रहा है ये, सैलरी पे भी टैक्सेबल, क्या बात कर रहा है ये, हाउस प्रॉपर्टी पे भी टैक्सेबल, क्या बात कर रहा है ये, पीजीबीपी पे भी टैक्सेबल, क्या बात कर रहा है ये, कैपिटल गेन पे भी टैक्सेबल। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, और अदर सोर्स पे भी। इस पे जैसे कोई भी इनकम हो, इन सभी इनकम को जोड़ के जो टोटल इनकम होगा सरकार उस पे आपसे टैक्स मानती है आफ्टर डिडक्शन और जो भी हम आगे हम देखेंगे। सेट ऑफ का मतलब क्या है, कई बार ऐसा हो सकता है किसी पर्सन का कि हाउस प्रॉपर्टी से उसका लॉस हो, जैसे मान लेते हैं कि पांच हजार, यहां पे दो हजार का लॉस है, यहां पे बीस हजार का प्रॉफिट है, यहां पे छह हजार का प्रॉफिट है, यहां पे चार हजार रुपए का इनकम है। तो इनकम जब कैलकुलेट करेंगे ना तो हमें टोटल इनकम का मतलब होता है सारे इनकम को तो लेके चलेंगे, साथ के साथ अगर ऐसा कोई जगह है जहां से हमें लॉस हो गया तो सरकार बोलता है भैया फिर उसे माइनस कर लो। लेकिन इसके भी रूल हैं, जो रूल हम इस पूरे चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी रूल में समझा नहीं सकता, छोटा सा चैप्टर है तब समझाएंगे। सिंपली बता दूं, सैलरी से अगर आपकी इनकम और हाउस प्रॉपर्टी से आपकी लॉस है तो तो चलता है, लेकिन बिजनेस से लॉस और सैलरी से इनकम आपस में सेटअप नहीं हो सकता। कुछ रूल है। सेटअप का मतलब क्या है, जैसे कि अभी मैं फिलहाल बताऊं ना, पांच हजार और बीस, पच्चीस हजार और छह, पच्चीस और, पच्चीस और चार उनतीस और छह, पैंतीस, पैंतीस में से दो माइनस कर दोगे तो, तो तैंतीस हजार पे आपका टैक्सेबल इनकम हो जाएगा। कोई बच्चा ये ना पूछे कि सर तैंतीस हजार तो टैक्सेबल ही नहीं होता, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो तैंतीस हजार पे टैक्सेबल होगा, इसका मतलब जो बीच में माइनस होता है ना वो माइनस करना अलाउड है। लेकिन ये माइनस कहाँ और कब, इसके भी रूल्स हैं, ऐसा नहीं कि कहीं भी माइनस कर देंगे। तो अभी इस चैप्टर में तो पूछेगा ही नहीं आपसे, ऐसा कॉम्प्लिकेशन करेगा ही नहीं वो, जो भी हम क्वेश्चन करेंगे वो आने वाले चैप्टर में set off and carry forward में पढ़ेंगे, ठीक है। आ, ठीक है, चलिए तो हम क्वेश्चन स्टार्ट करें क्या? सीधा सीधा क्वेश्चन उठाते हैं और ज्यादा क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चंस आप करोगे, कुछ क्वेश्चंस मैं कर दूँगा और जल्दी जल्दी खत्म कर देंगे, ज्यादा नहीं, पंद्रह बीस क्वेश्चन है। आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, अब आते हैं हम सेकंड, ये वाला कर लिया था क्या? आप बताइए, आप बताते जाइएगा, ये कर लिया था है ना। फोर्थ करा था, नहीं करा, छोटा सा क्वेश्चन था, नहीं करा होगा शायद, लेकिन अब फटाफट से देख लेते हैं, कोई क्वेश्चन रहेगा नहीं। आपको भी हालाँकि मैंने दिया था, आप लोगों ने भी होपफुली ईमानदारी से किया हो और ईमानदारी से करना भी है। आंसर है तो इसका मतलब ये नहीं कि देख लेना है। कुछ बच्चे, पता है प्रैक्टिस ना बहुत जरूरी है। कुछ बच्चे सोचते हैं आंसर तो है ही है, क्वेश्चन पढ़ा और एक बार मन के अंदर बोला कि इसका ये होगा, फिर चेक कर लिया। <laughs> फिर क्वेश्चन पढ़ा, फिर मन के अंदर सोचा ये हो गया, चेक कर लिया। इसे प्रैक्टिस नहीं बोलते। फिर एग्जाम के अंदर वो मन काम नहीं आता, फिर आपका सिर्फ क्वेश्चन ही क्वेश्चन दिखता है आपको, ध्यान रखना हो। इसलिए मैं कहूँगा सभी बच्चों से कि आप प्रैक्टिस जरूर करें और लिख के प्रैक्टिस करें, ठीक है ना। तो चलिए, आपका बोल इसमें क्या पूछा गया सर क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कहता है कि एक्स नॉन रेजिडेंट है। नॉन रेजिडेंट मतलब एनआर, यानी जो ये इनकम हमें बताना है यहाँ पे, वो बताना है सिंपली एनआर के लिए, यानी हमारा ये एनआर है। मैं थोड़ा सा टाइम बचा रहा हूँ अपना, क्वेश्चन दोबारा लिख नहीं रहा। फॉर्मेट, फॉर्मेट जो बुक के अंदर फॉलो किया जा रहा है आपने भी वही फॉलो करना है जो नोट्स के अंदर दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो फॉर्मेट बताने के मेरे हिसाब से है नहीं, बाकी एनआर है, एनआर के लिए क्या टैक्सेबल होगा नहीं होगा, सारे रूल माइंड में ध्यान रखना। कहता है ये royalty receive by him outside India from the government of India. भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रॉयल्टी मिला है। अब सिंपल सी बात है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अगर रॉयल्टी मिल रही है तो इनकम तो इंडिया की है। अब आपका स्टेटस व्हाटएवर हो, मुझे आगे ज्यादा पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, टैक्सेबल होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा टैक्सेबल, ठीक है ना, क्योंकि ये इंडिया का इनकम है। कुछ बच्चे पूछेंगे सर कैसे का, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट रॉयल्टी दे रहा है, तो इंडियन गवर्नमेंट इंडिया में से ही रॉयल्टी दे रहा होगा, तो इसलिए। आगे कहता है technical fee receive from A limited, भाई कोई ए लिमिटेड होगा, an Indian company in Germany advice given by him. भाई इंडियन कंपनी है, एडवाइस हम कहीं भी दें, फोन कॉल आ जाएगा, यूएसए में एडवाइस दे, लेकिन इंडिया पे तो है तो इंडिया के अंदर ना, इनकम इंडिया से ही कमाया जा रहा है, तो ये भी टैक्सेबल हो जाएगा सर। कितने रुपए टैक्सेबल हो जाएगा? 234।
Income from business in India, देखो income from business in India receive outside India, क्या फर्क पड़ता है? इंडिया में मैंने बोला ना, अगर आप इंडिया का इनकम माना गया तो आपका स्टेटस मैटर ही नहीं करता सर, स्टेटस व्हाट एवर हो टैक्सेबल होगा। ये आपका हो जाएगा टोटल, जो भी कर लेंगे फटाफट से, चौंतीस हजार, दो लाख चौंतीस हजार, तीन लाख छत्तीस हजार। अब देखिए इसमें भी किसी का डाउट हो सकता है तो मैं एक एक मिनट का टाइम लूंगा। जिसका डाउट हो, मन में कोई शंका हो, आप पूछ सकते हैं जिसका डाउट हो। सर क्वेश्चन शो नहीं हो रहा, थोड़ा नीचे। ओके मेरे पास हो रहा है वैसे शो, मैं थोड़ा नीचे कर देता हूं इसको, ये लीजिए। किसी का डाउट हो, वैसे डाउटेबल कुछ है नहीं। हाँ बिल्कुल, ये चैप्टर मेरी तो पूरी कोशिश से खत्म हो जाएगी क्योंकि क्वेश्चन ही प्रैक्टिस करने हैं बस। सेकंड और थर्ड पॉइंट, सेकंड में कहता है टेक्निकल फी। टेक्निकल फी क्या होता है? आपने ऑनलाइन कोई एडवर्टीजमेंट या किसी चीज की सर्विस दी है और टेक्निकल फी इंडियन कंपनी है, तो सर इंडियन कंपनी की परिभाषा वो होती है कि अगर कोई भारत के अंदर, भारत के अंदर की बात करें, अगर कोई कंपनी है तो उसे बोलेंगे इंडियन कंपनी। और आपने सर्विस दिया, मान लेते हैं क्वेश्चन में क्या कहता है, आपने एडवाइस जर्मनी में दिया तो भाई बाहर दिया, लेकिन पैसे अल्टीमेटली तो यहीं से कमाई हुई है, भारत की जमीन से ही कमाई हुई है। आप जर्मनी में रह रहे होते और जर्मनी में सर्विस देते तो फॉरेन इनकम बोलते उसको। वहां पे भी देखा जाता है रिसीव कहाँ किया है, तो इसलिए ये इंडियन इनकम है। और इंडियन इनकम मैंने क्या बताया, सबके लिए टैक्सेबल होता है। पॉइंट नंबर थ्री में भी बिजनेस इंडिया में आ गया, रिसीव आउटसाइड इंडिया हुआ, तो बिजनेस अगर इंडिया में ही है आपका तो सबके लिए सर टैक्सेबल हो जाएगा। बहुत सिंपल सी बात है। कहना कम सर जर्मनी में कंपनी है सर, थ्री और नाइन, नाइन तो है भी नहीं यहाँ पे। अभी और भी क्वेश्चन देखते हैं, मैंने देख लिया है। आपके डाउट अगर क्लियर नहीं हो तो लास्ट तक मैं आपके डाउट क्लियर करके जाऊंगा, ठीक है ना। तो और भी क्वेश्चन देखते हैं, चलिए।
नाउ चेक करिए, वॉइस आ गई? हाँ मैंने देख लिया, देख लिया, आ गई, चेक करिए प्लीज, अब आ गई होगी। बताइए क्लियर है वॉइस? ठीक है ठीक है, लास्ट रह गया हो तो मैंने करेक्ट कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए बोर्ड पे, वो थोड़ा सा बैटरी डाउन हो गया था माइक का, इसलिए ध्यान देना। यहाँ पे कहता है mister Akbar who is a citizen of Iran, sir यहाँ का पर्सन नहीं है, रिसीव एजुकेशन इन इंडिया, ये इंडिया के अंदर एजुकेशन लेने आया फर्स्ट मई 2015 to June 2020। He went to Iran 2 June 2020, यानी सर ये कब आया इंडिया में पहली बार? एक पाँच दो हज़ार पंद्रह। और स्टिल पूरे टाइम इंडिया में था एक छः दो हज़ार बीस तक, इंडिया में ही था। और दो ही वेंट टू ईरान, दो जून को चला गया ये, यानी दो छः दो हज़ार बीस में चला गया, ये चला गया। इसका मतलब दो जून को गया, देखो एग्जामिनर कैसे कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहा है, दो जून को गया, लेकिन जिस दिन गया भाई उस दिन भी तो इंडिया में ही है। तो ये मान के चलो दो जून को गया तो जून में भी दो दिन रह रहा है ये, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, ही स्टार्ट वर्किंग देयर, और वहीं पे वर्किंग कर रहा है सितंबर 2020 तक, फ्रॉम फर्स्ट सितंबर। भाई दो जून को चला गया अब तुम वहां पे ईरान में, अब उसने फर्स्ट सितंबर से क्या करा, वहीं काम कर दिया start, he working September, he again come India 15 दिसंबर 2020, वापसी ये 15 दिसंबर को आया, 2020 में वापसी आ गया ये, एक बार गया फिर वापसी आया। फिर से क्या कहता है दिसंबर एंड वेंट ईरान, फिर 25 जून जनवरी को चला गया ये, 25 जनवरी 2021 में फिर चला गया ये। हिज इनकम, उसने पूरा इनकम जो कमाया है ना इन ड्यूरेशन में, ये इनकम कमाया है, कुछ सैलरी, कुछ dividend receive Indian company, interest, bank deposit. तो सर अगर हमसे तीनों के लिए पूछता तो कुछ सोचना ही नहीं था। अब सबसे पहले हमें डिसाइड करना होगा कि जो ये मिस्टर अकबर है इसका residential status क्या है। इसका residential status देखने के लिए हम सबसे पहले एक काम करते हैं, सिंपली करंट ईयर को डिफाइन कर देते हैं। ध्यान दीजिए, करंट ईयर का सिनेरियो या करंट ईयर का डेट में डिफाइन करूं तो हमारा बीस इक्कीस है, हिज इनकम बीस इक्कीस, तो एक चार दो हजार बीस और खत्म होगा इकतीस दो हजार इक्कीस। तो पहले तो हम करंट ईयर का जो भी सिनेरियो बन रहा है उसे निकालते हैं। सर सर करंट ईयर का क्या सिनेरियो बन रहा है, सबसे पहले चेक करेंगे कि अप्रैल में कहाँ है ये। अप्रैल में इंडिया में ही है, मई में भी इंडिया में है, यानी दो जून तक, दो जून दो छः दो हजार बीस तक इंडिया में है। यानी ये वाला जो एरिया है वो सारा का सारा एरिया इंडिया का है। यानी मैं काउंट करूं इस एरिया के अंदर तो सर अप्रैल के अंदर तो वो रह जाता है तीस दिन, मई के अंदर हो जाता है वो इकतीस और जून में हो जाता है इस साइड तो सर उसने जो डेज कंप्लीट किया सिक्सटी थ्री। अब देखते हैं आगे क्या कहता है ये।
सर आगे की कहानी में कहता है ये जब गया तो फिर वापसी आया पंद्रह बारह, यानी सर कुछ पंद्रह बारह, पंद्रह बारह दो हजार बीस को वापसी आया। इसका मतलब सर ये जो ड्यूरेशन है बीच वाला वो इंडिया में है ही नहीं, तो इसको काउंट ही नहीं करो। दिसंबर में आया और फिर जनवरी में चला गया 25 जनवरी को। तो सर दिसंबर में 15 तारीख को आया तो दिसंबर के महीने में कितने दिन रहा? 17 दिन। कैसे 17 दिन? आप 15 को भी काउंट करोगे और 31 का दिसंबर होता है, 30 का होता है दिसंबर। कहाँ पढ़ाई कर रहे हो आप? <laughs> कह रहे हैं 30 का होता है दिसंबर। <laughs> तो 17 दिन दिसंबर के हैं। अब जनवरी में भी वो 25 को छोड़ के जा रहा है, तो सर मैं जैन की बात करूँ ना, तो जैन में भी वो 25 को छोड़ के जा रहा है तो 25 दिन ही है। इसके बाद चला गया तो इसके बाद कहाँ गया नहीं गया पता नहीं। 17 और 25 की मैं बात करूँ कितने दिन, तो सर वैसे यहाँ पे देखा जाए तो तिरसठ और 42 पहला जो कंडीशन है ना 182 डेज वाला तो नहीं कर रहा सर ये। अब हम 60 डेज वाला चेक करेंगे, लेकिन 60 डेज वाला चेक करने से पहले आपको एक बात ध्यान देना होगा, कहीं ये तीनों तो नहीं है एक्सेप्शन वाला। तो ये तीनों भी ना आउटसाइड इंडिया एम्प्लॉयमेंट के लिए है, ना इंडियन ओरिजिन है, ना क्रू मेंबर है। तो सर इस पे दूसरा कंडीशन अप्लाई हो सकता है। उसमें कहता है 60 दिन करंट ईयर में, 60 days during the current year, तो ये तो सर है। पिछले 4 सालों में सर, इससे पीछे की 4 सालों की बात करूँ ना तो इससे पीछे तो लगातार वो भारत में ही है। 2015 में भी भारत में है, 16 में भी भारत में है, 17 में भी भारत में, 18 में भी भारत में, 19 में भी भारत में, 20 तो स्टार्ट हो गया। तो क्या आप मेजर कर सकते हो क्या पिछले होगा ये? यानी सर ओरली देखा जाए 365, लेकिन मैं ये आपको सिर्फ बताने के लिए कर रहा हूँ, एग्जाम में आपको एग्जैक्ट डेट लिखना है कि सर ये यहाँ से यहाँ तक 365 दिन कंप्लीट कर रहे हैं और इसलिए ये रेजिडेंट अभी तो हो गया आर। अब एडिशनल देख कर लेते हैं। तो सर ये दो बार तो रेजिडेंस, यहाँ भी रेजिडेंट हो जाएगा और यहाँ भी रेजिडेंट हो जाएगा और यहाँ भी रेजिडेंट हो जाएगा, क्योंकि 182 वाला कंफर्म कर देगा ये। जरूरी नहीं है आप 2 साल में 3 साल में भी 182 दिन वाले कंप्लीट कर दो तो आपका, उसने कहा है क्वेश्चन में कंडीशन 10 आउट ऑफ 2, 10 में से कोई भी 2 साल, तो जरूरी है 10 साल रहो, अगर आप 3 साल में 2 बार कर दोगे तब भी माना जाएगा। और रहा बात 730 दिन, तो 730 दिन भी कर रहा है, 2 साल में ही हो जाएगा इसका लगभग लगभग 700 से प्लस तो। यानी इसका स्टेटस जो मैं देख पा रहा हूं, अब इसके इनकम को आरओआर के हिसाब से डिटरमाइन करना है, तो मैं यहाँ पे सिंपली यहीं करके दिखा देता हूं।
सबसे पहले सैलरी रिसीव इन ईरान, भाई आर ओ आर है तो आएगा। डिविडेंड रिसीव ये भी आएगा। इसके बाद इंटरेस्ट बैंक कोई कहीं से भी वो आएगा भाई। Income from house property Iran ये भी आएगा, क्योंकि आर ओ आर स्टेटस है तो ये आ जाएगा, ठीक है। इंटरेस्ट रिसीव फ्रॉम बैंक थोड़ा सा इसमें एग्जेम्प्टेड भी होता है, लेकिन अभी उससे एग्जेम्पशन की बात नहीं करेंगे। तो जो भी आ रहा है 92, 93 जो भी आ जाता है व्हाटएवर आपका ये कैलकुलेशन। बताइए किसी को कोई डाउट? वो आगे डिडक्शन में करेंगे हम, ठीक है ना। डिडक्शन मिलता है एटी टी टी ए के अकॉर्डिंग, वो बाद में देखेंगे। बताइए कोई डाउट? सर वन वाला क्यों? स्टेटस आर ओ आर है और आर ओ आर में आपकी इनकम कोई सी भी हो टैक्सेबल तो होगा ही होगा। Point number one, salary receive Iran में कर रहा है, लेकिन मैंने क्या कहा, अगर आप कहोगे सैलरी रिसीव ईरान में हो रहा है, जॉब भी ईरान में कर रहा है, तो इसका मतलब सर ये तो फॉरेन इनकम हो गया। और आप, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि सर जो फॉरेन इनकम होता है ना, उस इनकम पे तो आर ओ आर तो टैक्स देगा ही देगा, चाहे कुछ भी हो। तो आप कह रहे हो सर ये तो है फॉरेन इनकम, क्योंकि बाहर ही रिसीव है, बाहर ही सब कुछ हो रहा है, लेकिन इसका स्टेटस क्योंकि आर ओ आर है इसलिए मैंने बोला इसको टैक्स देना पड़ेगा। समझे बात आप? ठीक है।